Hello everyone, welcome to my channel simple easy learning और मैं हूं रश्मि। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है EVS की वर्कशीट को लेकर के जो हमारी LKG class के लिए होगी। LKG class में हमारा बच्चा about me, myself के साथ साथ वो Self Introduction भी देना सीखता है। इस वीडियो में मैं आपको वो भी सिखाऊंगी। अभी हमारे LKG class की वर्कशीट की सीरीज चल रही है। यदि आपने उन सारे वीडियोस को नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप वहां से सारे वीडियोस वन बाय वन देख सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आप तक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच जाए और आप अपने बच्चे को जल्दी से सिखा पाएँ। तो फिर चलिए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। about me और myself हम लोग बच्चे को कैसे इंट्रोड्यूस करेंगे वो मैं यहाँ पर बता रही हूँ। आप इस तरीके से आप एक शीट बना लीजिए जैसे मैंने बनाया है। यदि बुक अवेलेबल है तो बहुत अच्छी बात है। तो इस तरीके से हम लोग बनाएंगे। उसमें हम लोग क्या लिखेंगे, my name is, first line हमारी यही होनी चाहिए। वो my name is, बच्चा यहाँ पर अपना नाम लिखेगा। बॉय है तो बॉय अपना नाम लिखेगा, गर्ल है तो अपना नाम लिखेगी। और यहाँ पर एक हम लोग फोटो बनाने के लिए स्पेस बना देंगे। बच्चा यहाँ पर अपनी फोटो पेस्ट करेगा। साथ में क्या है, I am ए, यहाँ पर देख करके बच्चा लिखेगा कि वो बॉय है या गर्ल है। यदि वो गर्ल है तो यहाँ पर गर्ल लिख देगी, यहाँ पर स्पेलिंग लिखा हुआ है। और साथ में यदि बॉय है तो यहाँ पर वो बॉय लिखेगा और यहाँ पर वो कुछ भी नहीं लिखेगा, या फिर आप उसको कह देंगे कि यहाँ पे वो क्रॉस कर देगा। I am dash years old, और यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, कलर नंबर ऑफ कैंडल्स, मतलब कि वो जितने ईयर का है यहाँ पर वो कलर करेगा। मोस्टली हमारे LKG में बच्चे 4 एबव ही होते हैं, तो यहाँ पर वो 4 कैंडल ज़रूर से ज़रूर वो कलर करेगा। नेक्स्ट है माय बर्थडे इज ऑन, मतलब कि बच्चा अपना बर्थ डेट लिखेगा। यहाँ पर बच्चा मान लीजिए उसकी बर्थ डेट हमारी 19 ऑफ नवंबर है, तो वो इस टाइप से बच्चे को लिखना हम लोग सिखाएंगे। इस टाइप से हम लोग लिखना सिखा देंगे, या फिर यहाँ पर हम लोग इस टाइप से डॉट भी देना सिखा सकते हैं। अब आता है हमारा माय फेवरेट कलर इज. यहाँ पर क्या करेगा बच्चे, यहाँ पर अपने फेवरेट कलर को इसको फिल करेगा। यदि रेड है तो रेड कलर से इसे फिल करेगा, ब्लू है तो ब्लू से फिल करेगा, अपने इस क्रेयॉन को वो फिल करेगा और यहाँ पर वो अपना नेम लिखेगा, उस कलर का नेम। साथ में आएगा आई स्टडी इन क्लास, यहाँ पर वो क्लास लिखेगा, ऑब्वियस है कि LKG है तो LKG ही लिखेगा। माय स्कूल नेम इज, यहाँ पर हम लोग बच्चे को शॉर्ट फॉर्म स्कूल का लिखने के लिए देंगे। मान लीजिए हमारा स्कूल का नेम बहुत बड़ा है, जैसे कि इंटरनेशनल सेकेंडरी इस टाइप से करके भी स्कूल के नेम होते हैं, तो बच्चा यहाँ पर स्कूल का शॉर्ट नेम ही लिखेगा, फुल नेम यहाँ नहीं लिखता है। फिर आता है आई लिव इन डैश, यहाँ पर बच्चा अपने सिटी का भी नाम लिख सकता है और साथ में वो कंट्री का भी नाम लिख सकता है। चलिए तो मैं आपको एग्जाम्पल के लिए अभी ही इसे बना के दिखा देती हूँ। माय नेम इज, मान लीजिए निकी है तो निकी फिर I am a boy और अ गर्ल, ऑब्वियस है कि निकी है तो शी इज़ अ गर्ल, और यदि कोई और नेम होगा, लड़के का नाम होगा तो वो बॉय लिखेगा। यहाँ पर इसने गर्ल लिख दिया और यहाँ पर वो क्रॉस दे देगा या फिर छोड़ देगा। I am dash years old, obvious है कि 4 है तो बच्चा 4 ही लिखेगा। साथ में है माय बर्थडे इज ऑन, तो बर्थडे मान लीजिए 19/11 यानी 19 नवंबर 2010 को वो बच्चा बर्थ लिया है। तो इस टाइप से हम लोग लिखना सिखा देंगे। फिर क्या है, my favourite colour is red है तो वो रेड लिख देगा और इसे रेड कलर से कलर कर देगा। I study in class LKG, तो यहाँ पर हम लोग बच्चे को बताएंगे कि बच्चा सारे को वो कैपिटल में ही लिखेगा। फिर है माय स्कूल नेम इज, मान लीजिए स्कूल का नेम कुछ भी है तो मैं यहाँ पर एक्स वाई जेड, क्योंकि मैं किसी ब्रांड का नेम नहीं लेना चाहती हूँ। अब आता है आई लिव इन, तो मैं यहाँ पर इंडिया लिख देती हूँ। आप अपने सिटी का भी नेम बच्चे को लिखना सिखा सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको एग्जाम्पल के तौर पे आपको लिखना सिखा दिया है, आप इसी तरीके से बच्चे को सिखा सकते हैं। हम लोग बच्चे को माई सेल्फ या फिर about me को फिल अप करने के बाद हम लोग LKG में write 5 lines of myself भी सिखाते हैं। इसमें हम लोग बच्चे को 5 लाइंस बच्चे को खुद ही खुद लिखने होंगे, इसकी हम लोग प्रैक्टिस कराते हैं। इसमें हमारे कौन से कौन से लाइन होंगे वो मैं आपको बताती हूँ। ऑब्वियस है कि हमारा पहले हेडिंग जाएगा, बच्चे को भी हम लोग हेडिंग लिखना सिखाएंगे। फिर क्या होगा, माय नेम इज, बच्चा यहाँ पर अपना नेम लिखेगा और ये पूरी लाइन हम लोग बच्चे को सिखाएंगे। ये नहीं कि सिर्फ फिलिंग द ब्लैंक्स देंगे, बच्चे को हम लोग पूरी लाइन लिखना सिखाएंगे इसमें। फिर आता है I am a dash boy और अ गर्ल, मतलब कि यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, बच्चे को यहाँ पर लिखना है वो बॉय है या गर्ल है। यदि गर्ल होगी तो यहाँ पर I am a girl लिखेगी और यदि बॉय होगा तो I am a boy लिखेगा। ये उसे लिखने की जरूरत नहीं है। फिर थर्ड लाइन वो लिखेगा कि वो कितने साल का है, मतलब वो how many years he और शी इज ओल्ड। तो I am 4 years old, obvious है कि हमारा LKG में बच्चा 4 इयर्स का ही होता है या फिर 4 एंड अबव होता है, तो यहाँ पर बच्चा 4 इयर्स ही लिखेगा या फिर 5 है तो 5 भी लिख सकता है। अब आएगा I study in class LKG, तो ये लाइन हम लोग बच्चे को सिखाएंगे 4 में। और माई स्कूल नेम इज, यहाँ पर अगेन मैं बता रही हूँ कि यदि लॉन्ग स्कूल का नेम है तो बच्चा यहाँ पर लॉन्ग नहीं शॉर्ट नेम उसका लिखेगा, और यदि वो शॉर्ट नेम का स्कूल है तो बच्चा ऑब्वियस है कि शॉर्ट नेम तो वो लिख ही लेगा। ये हमारी 5 लाइंस होती हैं माई सेल्फ को लेकर के। जब हम लोग बच्चे को सारी माई सेल्फ की लाइन सिखा देते हैं तो हम लोग कुछ क्वेश्चन एंड आंसर के अनुसार भी उसे देंगे ताकि उसे और ही अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। उसमें कौन से कौन से क्वेश्चंस होंगे? पहला आएगा what is your name. Obviously कि बच्चा लिखना सीख गया है तो वो यहाँ पर क्या लिखेगा, my name is dash, my name is dash, तो बच्चा यहाँ पर वो अपना नाम लिख देगा। फिर आता है हाउ ओल्ड आर यू, तो बच्चे को पता है कि I am dash years old, ये हम लोगों ने बच्चे को 5 लाइन में सिखाया है तो बच्चा यहाँ पर वो लिखना सीख जाएगा।
Are you a boy or a girl? Obvious है कि बच्चे ने सीखा है कि I am a boy or a girl, तो वो यहाँ पर क्वेश्चन एंड आंसर लिख लेगा, जो कि हमारा इंट्रोडक्शन जब आएगा तो बच्चा बहुत ही अच्छे से लिख लेता है या फिर बोल देगा। In which class do you read? Again बच्चे को हम लोगों ने इसे क्या सिखाया था, I study in class LKG या फिर I study in LKG class. इस तरीके से बच्चा वो लाइन यहाँ लिख देगा। अब आता है फेवरेट फ्रूट या फिर कलर या फिर थिंग या फिर टॉय, ये भी हम लोग दे सकते हैं। यहाँ पर उसको माई सेल्फ में इंट्रोडक्शन में वो अपना फेवरेट भी बताता है। तो इसमें क्या है, what is your favourite fruit, तो यहाँ पर बच्चा अपने फेवरेट फ्रूट का नेम लिख देगा कि my favourite fruit is mango और एप्पल, इस टाइप से वो लिखेगा। इसी तरीके से आप और भी क्वेश्चंस दे सकते हैं, जैसे what is your school name, what is your favourite game, इस टाइप से बहुत सारी चीजें हम लोग दे सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको फोनिक्स से रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी, जो कि हमारे बच्चे के सीवीसी वर्ड यानी कि हमारी जो 3 लेटर वर्ड्स होती हैं, जो कि हमारे साथ में ये भी कह लीजिए कि हमारे जो वॉवेल साउंड वर्ड्स होते हैं उससे रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मुझे सब्सक्राइब करें और हेल्पफुल लगा तो लाइक शेयर कमेंट करें। Thank you.